नमस्कार दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. और Pankaj Gora आज आपके सामने हाजिर है आपको एक नया वीडियो लेके। आज हम बात करेंगे आपके bank statement के बारे में। आप कोई भी visa अप्लाई करते हैं तो उसमें एक जो है bank statement बहुत ज़रूरी होती है। अप्लाई कैसे करना है और उसमें आपको कैसे मैनेज करना है, उसको आपको कैसे मेंटेन करना है, हम आपको सभी इसमें वीडियो में बताएंगे। आपको पता है जब आप कोई भी visa अप्लाई करते हैं, या तो वो शॉर्ट शॉर्ट visa हो या तो आपका वो लॉन्ग टर्म visa हो, तो एक जो bank statement जो है आपकी बहुत बड़ी भूमिका आपके वीज़े में जो है निभाता है। अप्लाई करते हैं स्विट्ज़रलैंड, माल्टा, पुर्तगाल, फ्रांस, europe की किसी भी कंट्री का आप जो Schengen visa अप्लाई करते हैं तो उसमें bank statement ज़रूर चाहिए होती है। अप्लाई करते हैं Schengen visa अप्लाई करते हैं माल्टा, पुर्तगाल, फ्रांस और स्विट्ज़रलैंड। आप किसी भी यूरोपियन शेंगन कंट्री का visa अप्लाई करते हैं तो bank statement जो है एक बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट होता है कि आपको कैसे मेंटेन करना है और आपको सैलरी की कैसे एडजस्टमेंट करनी है। तो आपको सबसे बड़े पहले मैं एक बात ये बता देता हूँ जो कि bank statement जो लगती है वो हमेशा थ्री मंथ की लगती है Schengen visa में। जो Schengen visa आप अप्लाई करते हैं उसमें जो bank statement है वो थ्री मंथ्स की लगती है और उसमें जो अमाउंट होना चाहिए वन लाख एटी थाउजेंड से अबव होना चाहिए। वन लाख फिफ्टी थाउजेंड मिनिमम तो है ही, और उसके ऊपर आप जितना मर्जी पैसा रख सकते हैं। तो आपको ये पैसा कैसे मेंटेन करना है मैं आपको ये बताऊंगा। जैसे कि आप किसी कंपनी में काम करते हैं तो कंपनी वालों के लिए तो सही है कि उनके अकाउंट में जो है हर मंथ जो है सैलरी उनके अकाउंट में आती है। जो कंपनी में काम कर रहे होते हैं, जैसे उनकी फिफ्टी थाउजेंड सैलरी है तो उनके अकाउंट में क्या है कि हर मंथ जो है फिफ्टी थाउजेंड आ रहा है, तो उनके अकाउंट में तो आ रहा है, पर जो बिजनेसमैन है वो या स्टूडेंट है वो कैसे मैनेज करेंगे अपनी bank statement. उसके लिए ये सबसे बड़ी बात मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको जब visa अप्लाई करना है उसके थ्री मंथ पहले ही आपको जो है अपने bank जो आपका सेविंग अकाउंट है, जो आपका सेविंग अकाउंट है आपने उसमें पर मंथ थर्टी थाउजेंड या फोर्टी थाउजेंड मंथ के हर एंड में आपको मनी ऐड करते रहना है। जैसे आप थ्री मंथ की bank statement दिखाते हैं तो आपके हर मंथ में फोर्टी थाउजेंड जो है वो ऐड होता रहेगा। जब आप थ्री मंथ की bank statement निकलवाएंगे तो उसमें शो होएगा कि आपके अकाउंट में हर मंथ थर्टी थाउजेंड और फोर्टी थाउजेंड बिजनेस जो कि आपकी जो सैलरी है या जो अभी आपका इनकम सोर्स है जो आपका डिपॉजिट हो रहा है। जो लोग बिजनेस कर रहे हैं वो भी यही कर सकते हैं कि अपने अकाउंट में हर मंथ के एंड में थर्टी थाउजेंड या फोर्टी थाउजेंड ऐड कर सकते हैं। और सबसे बड़ी मैं आपको एक ही बात ये बताता हूँ, जैसे जो लोग bank statement बना रहे हैं तो उनको ये सलाह देता हूँ कि जैसे गूगल पे हो गया, जैसे छोटी छोटी पेमेंट्स होती हैं, जैसे हम गूगल पे यूज़ करते हैं, फ़ोन पे यूज़ करते हैं, तो ये छोटी छोटी पेमेंट उस दौरान यूज़ ना करें, क्योंकि जैसे आप कोई बैंक जो बड़ी बड़ी पेमेंट्स हैं वो आप उस अकाउंट से कर सकते हैं, पर छोटी पेमेंट्स ना करें, बिकॉज़ जब आपकी बैंक थ्री मंथ की बैंक स्टेटमेंट्स लेते हैं तो उसमें पूरा डिटेल आता है। तो उसमें जैसे डिटेल आएगा हंड्रेड रुपीज़ का, दो सौ रुपये का, तीन सौ रुपये का, तो ये देखने में ही बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है कि आपकी हंड्रेड हंड्रेड और दो सौ दो सौ रुपये की आपकी जो है वो पे किया गया है। तो मैं आपको ये सजेशन दूंगा कि जो आपकी छोटी छोटी पेमेंट्स हैं वो आप अपने उस अकाउंट से ना करें जिस अकाउंट से आप अपना bank statement निकालने जा रहे हैं। और जैसे बड़ी पेमेंट्स होंगी तो आप उससे बड़ी पेमेंट्स कर सकते हैं, जिससे कि एम्बेसी को भी ये लगे जब वो आपकी bank statement चेक करें कि आपके अकाउंट्स में चेंजेस हो रहे हैं, जो से भी इनकम सोर्स आ रहा है जा रहा है, तो उसका जो फ्लो जो है वो बना हुआ है। सबसे बड़ी बात ये आती है कि आपकी जो फाइल है वो एम्बेसी को कैसे रिप्रेजेंट करी जा रही है, उसमें bank statement कैसे डाली गई है। तो जैसे मैंने ग्रीस का visa अप्लाई किया था तो मैंने उसमें जो bank statement दिखाई थी वो मैंने उसमें थ्री मंथ की bank statement दिखाई थी और मैंने उसमें सभी जो डॉक्यूमेंट थे। और सबसे बड़ी बात ये थी कि जो अब आप bank statement निकालते हैं तो कई बार जो bank statement में जो आपको bank statement निकाल के देते हैं वो क्या करते हैं कि जो सबसे लास्ट में पेपर आ रहा होता है उसके ऊपर स्टैम्प मारते हैं। तो जो अकाउंट में जब आप ज़्यादा अमाउंट दिखा रहा है आपने उस पर स्टैम्प लिखानी है और उस पर हाईलाइट करना है। स्टेटमेंट है आपने सबसे टॉप पे उसी पेपर को रखना है जिसमें आपका सबसे ज़्यादा जो है अमाउंट शो कर रहा है, तो आपने उस अमाउंट को हाईलाइट कर देना है अगर करना चाहते हैं, और उसके ऊपर ही आप स्टैम्प मरवाना अपने bank से। और ज़्यादातर लोग यही ट्राई करना कि जो अपना bank statement निकालें वो गवर्नमेंट bank से निकालें, जैसे एसबीआई हो गया, तो एसबीआई एक बहुत बड़ी ब्रांच है जो स्टेट bank ऑफ इंडिया है, तो आप उससे अगर अपना bank statement निकालेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। जो है वो सभी अपने डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट कर लेते हैं, पर एक bank statement की समस्या रहती है, वो bank statement को समझ नहीं पाते हैं कि कैसे करना है, उसको कैसे मेंटेन करना है। पर यह भी नहीं होता कि बहुत ज़्यादा आप bank statement दिखाएंगे तो भी श्योर है कि आपको visa मिलेगा मिलेगा, और बहुत लो अगर bank statement दिखाएंगे तो भी आपको visa मिलेगा मिलेगा। पर ये जो सबसे ज़्यादा जो डिपेंड करता है वो एम्बेसी के ऊपर डिपेंड करता है, और एम्बेसी आपकी जो bank statement ज़रूर चेक करता है। अगर आप यूरोप का शेंगन का visa अप्लाई कर रहे हैं तो उसमें ज़्यादातर ये माना जाता है कि आप टेन डेज़ का अगर ट्रिप यूरोप का बना रहे हैं तो आपको वहाँ पे पर डे के ट्वेंटी थाउजेंड के हिसाब से देखा जाता है। तो ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाई टेन तो वो टू लैक्स के अराउंड हो गया। पर मैं आपको ये सजेशन दूंगा, जैसे आप Schengen visa अप्लाई करते हैं तो मैक्सिमम आप सेवन डेज़ का ट्रिप प्लान करें और उसके हिसाब से आपका डेढ़ लाख का जो कि bank statement आपको शो करनी पड़ेगी। जो डेढ़ लाख रुपए आप इजीली अपने अकाउंट में मेंटेन कर सकते हैं। और आप ट्राई करें कि जो आप bank statement जो दे रहे हैं वो सेविंग अकाउंट से दें और उसमें ज़्यादा छोटी छोटी ट्रांजैक्शन ना करें। कि आप bank statement लेके बी एफ एस ग्लोबल जाते हैं, क्योंकि बहुत से लोग जो हैं वो बी एफ एस ग्लोबल से ही अप्लाई करना पसंद करते हैं। आप उनके पास अगर एफ डी लेके जाते हैं, क्रेडिट कार्ड लेके जाते हैं, म्यूचुअल फंड्स, चेक्स या कुछ ऐसा लेके जाते हैं तो वो उनको एक्सेप्ट नहीं करता है, क्योंकि एम्बेसी भी उन ऐसी चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करती है। एम्बेसी ज़्यादातर bank statement पे ही डिपेंड करती है। तो आपको एक बहुत अच्छी bank statement बनाना बहुत ज़रूरी है आपके visa के लिए। और जैसे आप bank statement मेंटेन करेंगे उसी हिसाब से आपको visa ज़रूर मिलेगा। मैं आपको ये सजेशन दूंगा, ये छोटी छोटी बातें आपने बहुत ध्यान रखनी है कि आपने छोटी छोटी ट्रांजैक्शन, गूगल पे हो गया, फ़ोन पे हो गया, ये छोटी छोटी ट्रांजैक्शन अपने सैलरी अकाउंट से नहीं करनी है। अगर बड़ी ट्रांजैक्शन है टेन थाउजेंड से अबव की, ट्वेंटी थाउजेंड की, तो वो आप उससे कर सकते हैं, क्योंकि आपके अकाउंट में कैश इन एंड आउट का फ्लो जो है वो बना रहेगा। बात यह है कि जब bank statement आप निकाल रहे हैं तो उसके ऊपर जो bank की जो स्टैंप है वो सबसे उस पेज पे लगाएं जिसमें आपका सबसे ज़्यादा अमाउंट शो कर रहा है, और अपने bank statement सबसे टॉप पे उस पेपर को आप रखें। bank statement उन लोगों के लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है जो कि कंपनी में काम कर रहे हैं, बिकॉज़ उनको तो पता ही है उनके अकाउंट में हर मंथ सैलरी आ रही है और वो आगे कहीं खर्च भी कर रहे हैं। और मुश्किल बिजनेसमैन लोगों के लिए हो जाता है। और जो एग्रीकल्चर से लोग जुड़े हुए हैं, मुझे बड़े मैसेज आ रहे थे एग्रीकल्चर वाले की bank statement हम कैसे मेंटेन करें। तो एग्रीकल्चर वालों से मैं यही बताऊंगा, या स्टूडेंट्स हैं जो हमारे, उनसे मैं यही बताऊंगा कि आप जो है अपने अकाउंट में पर मंथ थर्टी थाउजेंड या थर्टी फाइव थाउजेंड हर मंथ के एंड में डिपॉजिट करना स्टार्ट कर दें। तीन महीने पहले ही उसमें आप मनी डिपॉजिट करना स्टार्ट कर दें। जब आप bank statement निकालें तो bank statement आपका ये शो करेगा कि आपको जो है थर्टी फाइव थाउजेंड जो है वो आपके अकाउंट में पर मंथ आ रहा है। तो एम्बेसी भी उस बिहाफ पे आपको visa जल्दी से मिलेगा और अच्छा मिलेगा और आपको visa लग जाएगा। छोटी ट्रांजैक्शन गूगल पे वगैरह में इसलिए बना मना कर रहा हूँ क्योंकि उससे आपकी गुडविल जो है वो अच्छी नहीं बनेगी। उसमें ये रहेगा कि आप छोटी छोटी ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, तो बड़ी बड़ी ट्रांजैक्शन उससे अगर हो सके तो कर सकते हैं आप तो करें, क्योंकि आपका कैश का इन और आउट का फ्लो उसमें बना रहेगा। और ट्राई करें कि हर मंथ के एंड में उसमें थर्टी फाइव या फोर्टी थाउजेंड ऐड होता रहे, जिससे कि आपको bank statement आपका जो है वो अच्छा मेंटेन हो। ये जो आज का हमारा टॉपिक था bank statement के बारे में था। और अगर आप का कोई भी क्वेश्चन है, अगर क्वेरी है, अगर आपको कुछ पूछना चाहते हैं तो मैं अपना लिंक में इंस्टाग्राम आईडी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, तो आप डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करके और मुझे मैसेज करके आप डायरेक्टली पूछ सकते हैं कि हमें क्या क्या एम्बेसी में डॉक्यूमेंट भेजने चाहिए। एम्बेसी में डॉक्यूमेंट्स के लिए भेजने के लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है। bank statement का वीडियो जो रहता था वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। तो ट्राई करें कि आप bank statement जो शेयर कर रहे हैं एम्बेसी के साथ वो जो है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से अब होना चाहिए। और उसी पेपर पे स्टैंप लगाएं जिसमें आपका सबसे ज़्यादा अमाउंट शो हो रहा है, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड जो bank की स्टैंप लगेगी वो उस पेपर पे लगाएं। और उस पेपर को जो है वो जैसे आप bank statement निकालते हैं तो फाइव या सिक्स पेजेस निकलते हैं, तो फाइव या सिक्स पेजेस में आपको जैसे निकलते हैं तो उसमें जो आपका जिस जिस पेपर में आपका सबसे ज़्यादा अमाउंट शो कर रहा है उस पेपर को स्टैंप करें और उस पेपर को सबसे टॉप पे लगाएं, क्योंकि एम्बेसी जो है वो आपकी सारी पूरी bank statement कई बार चेक नहीं करती, वो सबसे बड़ा जो है आपका सबसे टॉप पे जो पेज है उसको देखती है। तो उसके ऊपर अगर आप वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से दिखाएंगे तो वो ठीक है। और आप मैक्सिमम जो ट्रिप प्लान कर रहे हैं यूरोप का वो सात दिन का कर सकते हैं। जैसे आप माल्टा, पुर्तगाल, स्विट्ज़रलैंड, पेरिस या कहीं का भी आप ट्राई कर रहे हैं तो यहाँ से आप मेंटेन कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें। और मैं अपनी आगे आने वाली वीडियो में सभी मैं आपको बताता रहूँगा कि आपको कैसे, अब जो मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊँगा वो बनाऊँगा कि आप कैसे बी एफ एस ग्लोबल में अपनी एप्लीकेशन सबमिट करें। तो bank statement की ये जो वीडियो थी तो आप इजीली bank statement अपना बना सकते हैं और इसमें ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। सिंपल है कि थर्टी फोर्टी थाउजेंड जो आपने हर मंथ एंड में डिपॉजिट करवाना है और थ्री मंथ बाद अपना bank statement निकाल लेना है। और ट्राई करें कि जब आप bank statement निकाल रहे हैं तो किसी से पैसे उधार भी ले सकते हैं। जैसे आपने किसी से पचास हज़ार उधार ले लिया और अपने अकाउंट में डाल दिया और bank statement निकाल ली, और bank statement निकालने के बाद फिफ्टी थाउजेंड आपने उसको जो आपने उधार लिया था वो आपने उसको वापस कर दिया। तो आप ये भी कर सकते हैं। उससे क्या होएगा कि आपका जो अकाउंट का बैलेंस हो जाएगा वो ज़्यादा बढ़ जाएगा। जैसे आपके आपने मान लो कि आपने सोचा हुआ है कि मैं एक लाख पचास हज़ार की bank statement निकाल रहा हूँ और आपने उसे पचास हज़ार लेके उसको दो लाख बना दिया, तो वो आपके लिए ही अच्छा रहेगा, क्योंकि एम्बेसी जब दो लाख अमाउंट देखेगी तो उसके लिए अच्छा लगेगा कि आपके अकाउंट में सफिशेंट बैलेंस है कि आप जब ट्रैवल कर रहे हैं। तो ये इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो आप ऐसा कर सकते हैं। मैंने भी ऐसा किया था, मेरे अकाउंट में one lakh fifty thousand balance था, मैंने दोस्त से फिफ्टी थाउजेंड उधार लिया, मैंने उसमें जब bank statement निकालनी थी फिफ्टी उसमें डाला और टू लाख की उसमें मैंने निकाल लिया। तो ट्राई करें कि जो मिनिमम बैलेंस है वो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से अबव हो, और अगर आप उससे ऊपर टू लाख तक कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। ये जो आज का हमारा वीडियो था वो bank statement के बारे में था। Thank you guys.